देश की लाइफ लाइफ लाइन बना भारती रेलवे स्टेशन लाखों लोगों को रोजाना सफर करवाता है रेलवे स्टेशन एक ऐसी जगह है जहां विभीन ट्रेन आती है और प्रस्थान करती है किसी यातरी की यातरा एक रेलवे स्टेशन से सुरू होती है और रेलवे स्टेशन पर ही समाप भी होती है हर वैक्ति को कभी न कभी तो सफर करना ही पड़ता है ऐसे में भारत द्वारा सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाने वाला साधन है रेलवे रेलवे पर सफर करना सबसे सस्ता और अराम दायक तरीका माना जाता है ट्रेन लंबी दूरी की यात्रा हजारों लोगों को एक साथ लेकर कर सकती है जिससे यात्रा करना काफी असान हो गया है और काफी लोग ट्रेन से ही ट्रैवल करना ज्यादा पसंद करते हैं रेल्वी स्टेशन पर आपको बहुत सारी सुविधाएं उपलब्द कराई जाती है जैसे फूर्ड स्टॉल, टी स्टॉल, ट्वालेट, टिकेट काउंटर, आदी आज हम बात करेंगे जार्खन की राजधानी राची की राची जंशन रेल्वी स्टेशन के बारे में अगर आप हमारी चैनल में नए हैं तो मेरी इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर ले साथ ही घंटी का आइकन दबा कर आल पर क्लिक कर ले जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए बिना देर किये हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं राची जंशन रेल्वी स्टेशन भारती राज जार्खन की राज़तानी राची में स्थित है इस रेल्वी स्टेशन का स्टेशन कोड आरेंसी है रांची रेलवे स्टेशन का जोन साउथ इस्टर्न में पढ़ता है और डिविजन रांची में पढ़ता है रांची रेलवे स्टेशन में 40 ट्रेनों की हाल्टिंग होती है यह स्टेशन प्रती दिन हजारों से ज़ादा यात्रियों को सेवा उपलग्द कराता है रांची रेलवी स्टेशन को 1908 में आरम किया गया था दोस्तो मैं आपको बता दू रांची रेलवी स्टेशन को जैपूर रेलवी स्टेशन की तर्च पर रेनोवेशन और डेवलप किया गया है राची जंशन बस टर्मिनल और बिर्सा मुंडा एरपोर्ट के भी नियरेस्ट है राची रेल्वे स्टेशन से सरकारी बस टर्मिनल की दूरी लगबग 600 मिटर और बिर्सा मुंडा एरपोर्ट से लगबग 5 किलो मिटर की दूरी पर इस्थित है सिटेशन से सहर के लगबख हर जगा के लिए बसे उपलब्ध है सहर की किसी भी जगा के लिए ٹैकिसी और आटो रीक्सा रेल्वी स्टेशन के एक्जिट पर ही मिल जाएगी राची जैशन में टोटल सिछ प्लाटफॉर्म है प्लैटफॉर्म तीन ओवर ब्रीज और एक एसकलेटर के साथ जुड़े हुए हैं इन में से दो फुट ओवर ब्रीज से आप इस्टेशन के बाहर से ही डारेट किसी भी प्लैटफॉर्म पर पहुँच सकते हैं यहां हर प्लैटफॉर्म पर आपको खाने की स्टॉल्स मिल जाएंगे जहां से आप अपनी जर्नी को इंजॉय करने के लिए अपनी फेवरिट स्नैक्स ले सकते हैं यहां हर प्लैटफॉर्म पर पीने के लिए पानी की विवस्था की गई है यहां हर platform आपको काफी neat and clean मिलेंगे क्योंकि यहां पर साफ सफाई की काफी अच्छी व्यवस्था की गई है वर्तमान में station के दुसरी ओर से भी station के अंदर entry करने की व्यवस्था की गई है जिससे लोगों को काफी सुविधा भी हो रही है राची station के front area को 2012 में सुधारा गया है यहां पर बिचो बिच एक garden बनाया गया है garden में ही एक पुराना steam engine को रखा गया है जो पूरे station को बहुत ही attractive look देता है तो दोस्तो यह थी आज की वीडियो वीडियो कैसा लगा हमें comment करके जरूर बताए और साथ ही नीचे दिये गए लाल रंग के subscribe बटन को दबा कर subscribe कर ले और घंटे का आइकन दबाना बिल्कुल भी न भूले दोस्तो आप लोगों में से कितने लोगों ने राची रेलवे station से travel की है हमें comment करके जरूर बताए तो दोस्तो मिलते हैं किसी नए interesting topic के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल जरूर रखे धन्यवाद